फ्रेंड्स तो मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज आपकी लेकर आए हैं आइसक्रीम। आइसक्रीम की रेसिपी लेके आए हैं क्योंकि बच्चों को पसंद होती है और गर्मियों का सीज़न भी चल रहा है फ्रेंड्स। तो हम आइसक्रीम बनाएँगे फटाफट और कम ही सामान से बन जाता है क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है और बच्चों का मन होता है खाने का आइसक्रीम। और तो हम बनाएँगे आइसक्रीम और बच्चों के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आइसक्रीम बनाना और देखते हैं कैसे बनती है आइसक्रीम। उसके लिए आपको वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करना है, वीडियो फुल देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि हम आइसक्रीम कैसे बनाएँगे।
तो हमने रख ली है कढ़ाई गैस पर और कढ़ाई में हम डालेंगे लगभग आधा लीटर दूध, वो भी फुल क्रीम वाला। इससे हम बनाएँगे आइसक्रीम आज कि बहुत दिनों से मन कर रहा था आइसक्रीम खाने का तो हमने कहा चलो आज आइसक्रीम बना लेते हैं। तो दूध हमारा गर्म होने लगा है बहुत अच्छे से तो इसको बराबर हम चलाते रहेंगे और इसे अच्छे से हम पकाएँगे पहले। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को पूरा देखिए, इसकी बिल्कुल ना कीजिए, तभी आपको आइसक्रीम बनाने का तरीका समझ में आएगा। तो दूध हमारा बॉयल होने लगा है तो इसको अच्छे से हम खूब सारा इसको दूध आराम से इसको पकाएँगे। और दूध हमारा बहुत अच्छे से पक गया है तो उसमें हम चीनी को मिला लेते हैं। लगभग हमने सौ ग्राम चीनी ली थी तो दूध अच्छे से तब तक उबल रहा है। तो हमने लिए हैं चार ब्रेड, इसके जो साइड से है ना उसको निकाल देते हैं, जो लेयर इसकी हटा कर साफ़ कर लेते हैं, इससे कि आइसक्रीम में अच्छी सी थिकनेस आ जाएगी ब्रेड डालने से। तो ब्रेड को हम इसी तरीके से कट कर लेंगे और ब्रेड को मिक्सी ग्राइंड में हम ग्राइंड कर लेते हैं, इसको पीस लेते हैं बारीक। तो ब्रेड हमारे अच्छे से पिस गए हैं बारीक, इसको हम दूध में डालेंगे। इससे ना बहुत अच्छी आइसक्रीम बनती है ब्रेड से, बिल्कुल जैसे मार्केट में खाते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही आइसक्रीम बनकर तैयार होती है। दूध में मलाई भी पड़ने लगी, अच्छी सी रबड़ी सी बनकर तैयार हो रहा है। तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम ब्रेड को मिक्स करेंगे और बराबर चलाते जाएँगे। तो फ्रेंड्स जैसे बाज़ार में हम गाढ़ी गाढ़ी रबड़ी वाली कुल्फ़ी खाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हम बनाएँगे आज। मार्केट में भी बिल्कुल ऐसे ही बनाते हैं सेम। तो हमारी बहुत ही अच्छी सी रबड़ी सी बन के तैयार हो गई है। तो इसमें मैंने केसर डालकर दूध को रख दिया था, तो इसमें वो भी हम डाल देते हैं थोड़ा थोड़ा करके। इससे केसर का कलर भी बहुत अच्छा आएगा और बहुत अच्छी खुशबू आएगी जब हम इसको हम आइसक्रीम को खाएंगे।
तो केसर वाला दूध डालकर हम इसको अच्छे से पकाएँगे बिल्कुल मीडियम गैस पर। तो हमारी रबड़ी है बनकर तैयार हो रही है। बहुत ही अच्छी इसमें खुशबू आ रही है। आप चाहें तो इसमें गुलाब जल या इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। तो अभी मेरे पास इलायची पाउडर नहीं है तो हमने इसमें नहीं डाला है। तो हमारी रबड़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है आइसक्रीम के लिए। बहुत अच्छे से पक गई है। इसकी थिकनेस है वो भी आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छी सी थिकनेस आ रही है फ्रेंड्स। बुलबुले आने लगे हैं तो समझ लीजिए हमारी रबड़ी आइसक्रीम के लिए बिल्कुल तैयार हो गई है। तो हम गैस के जो फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें मैंने ली है कम से कम सौ ग्राम मलाई। इसको मलाई को हम अच्छे से डालकर फेंटेंगे तो हमारी आइसक्रीम बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी, सॉफ्ट मुलायम और खाने में टेस्ट भी इसका बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है जब हम इसमें क्रीम मिलाते हैं। आप चाहें तो अमूल क्रीम भी इसमें मिला सकते हैं, लेकिन आज हम बिल्कुल घर के ही सामान से बना रहे हैं। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जो मैंने मार्केट से ली हो। तो मैं इसी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। जितना बढ़िया हम अच्छे से मिक्स करें, उतनी अच्छी हमारी आइसक्रीम बनकर तैयार होगी। तो देखिए, इसकी थिकनेस बिल्कुल अच्छी सी हो गई है। तो हमने गैस को बंद कर दिया और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो रबड़ी हमारी ठंडी हो रही है। तो रबड़ी ठंडी हो रही है ना तो इसकी जो आइसक्रीम बनाते हैं हम सभी को पसंद होती है और गर्मियों में खासकर आइसक्रीम का सीज़न भी होता है और बच्चों को पसंद होती है। हमारे बच्चों को तो रबड़ी वाली आइसक्रीम तो बहुत ही अच्छी लगती है। आपके बच्चों को कैसी लगती है, आपको कैसी लगती है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइए। तो रबड़ी हमारी बराबर चलाते हुए ठंडी हो रही है तो तब तक हम इसके रबड़ी बनाने के लिए आज हम लेंगे मोल के जो प्लास्टिक के कप आते हैं उनको हम लेंगे। तो इसमें आइसक्रीम आज हम जमा कर देखेंगे कि हमारी आइसक्रीम कैसे बनकर तैयार होती है। तो हमने इस तरीके से गिलास ले लिए हैं और इसमें आइसक्रीम हम डालेंगे जो मैंने रबड़ी बनाई है। तो हमने डिस्पोजल वाले गिलास ले लिए हैं। इसमें हम आइसक्रीम बनाएँगे आज। इसमें बहुत ही जल्दी फटाफट आइसक्रीम बन जाती है, क्योंकि हमारे यहाँ थोड़ी सी लाइट की प्रॉब्लम रहती है तो हम इसी में जमा कर आज आइसक्रीम को बनाकर तैयार करेंगे। तो इसे अच्छे से हम थोड़ा सा हिला लेते हैं जिससे इसमें बबल्स ना पड़ जाएँ। तो सभी हमने जो बर्तन लिए थे उसमें कर लिया है, गिलास लिए थे और एक मेरे पास कटोरी थी तो इसी में मैंने सारे में जमा कर रख दिए और इसको हम ऊपर से ढककर अभी तैयार करेंगे, उसमें स्टिक भी डालेंगे।
इस तरीके से स्टिक इसमें लगा देते हैं, जिससे कि आइसक्रीम जब हम निकालेंगे तो बिल्कुल आसानी रहेगी। और इसमें जो ऊपर मैंने स्टील पेपर लिया है, उससे इसे कवर भी कर देंगे। अच्छे से कवर करेंगे तो इसमें बहुत अच्छी आइसक्रीम जमेगी, नहीं तो इसमें जब हम अगर कवर नहीं करेंगे तो हमारी आइसक्रीम बहुत अच्छे से नहीं जमकर तैयार होती है। तो लगभग इसे चार से पाँच घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे। तो हमने सारे ही गिलास अपने पैक कर लिए हैं और हम फ्रिज में रखेंगे लगभग चार से पाँच घंटे के लिए हाई कूलिंग पर, जिससे कि आइसक्रीम बहुत अच्छे से सेट हो जाती है। तो फ्रेंड्स, हमारे सारे गिलास पैक हो गए हैं और स्टिक भी इसमें लगा लेते हैं। तो हमने थोड़ा सा कट किया इसमें, कट का निशान लगाकर इसमें इस तरीके डालेंगे इसमें इसमें। हम अपनी स्टिक स्टिक को बहुत अच्छे से सेट कर देते हैं और सारे ही आइसक्रीम को इस तरीके से हमें सेट करना है स्टिक लगाकर। तो बिल्कुल थोड़ा सा हम इसमें होल करेंगे और इसमें स्टिक डालेंगे और हमारी आइसक्रीम हो गई है सारी तैयार बहुत ही अच्छे से। और कटोरी में जो मैंने दो स्टिक लगाई है उसको हम कट करके बाद में आपको दिखाएँगे। घर पर बहुत ही आसानी से फटाफट कम पैसों में बनकर तैयार होती है और बहुत ही बाज़ार से ज़्यादा अच्छी भी बनती है, टेस्टी। तो इस तरीके से हमारी सारी आइसक्रीम हमने बना दी हैं और इसे मैंने पाँच घंटे बाद निकाला है फ्रिज में से। तो देखिए प्लेट में कितनी ज़्यादा आइस जम रही है ना, ऊपर भी थोड़ी सी भाप सी आइसक्रीम सी लग रही है। तो इसको मैंने हटा दिया है और हम देखते हैं तो बहुत ही अच्छे से हमारी आइसक्रीम सेट हो गई है। इसमें कलर भी बहुत अच्छा आया है, जो मैंने इसमें केसर डाली थी, केसर, जो केसर वाला कलर बहुत अच्छा आया है इसमें। इसमें भी देखिए कितनी कटोरी में आइसक्रीम अच्छी सी बाहर जम रही है। तो सारी मैंने आइसक्रीम निकाल ली है। तो इसको के, जो है ना मैंने लिया है, चक्कू नहीं लिया है। कैंची से इस तरीके से हम निकालेंगे, इसको बाहर हटा देते हैं, तभी आइसक्रीम को बहुत अच्छे से निकाल पाएँगे। तो हमारी सारी आइसक्रीम इसी तरीके से बनकर तैयार हुई है और मैंने इस तरीके से इसको कट किया है और आइसक्रीम अपनी बाहर निकाल रहे हैं। तो देखिए ना कितनी अच्छी हमारी कुल्फ़ी लग रही है, इसे कुल्फ़ी भी कहते हैं, मटका आइसक्रीम भी कह सकते हैं, कुछ भी इसे बोल सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स हमारे बहुत ही सस्ते में और बहुत ही जल्दी हमारी आइसक्रीम बनकर तैयार हुई। तो रास्ते का माल हमारे सस्ते में बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स आप भी अपने घर पर आइसक्रीम इस गर्मियों में ज़रूर बनाइए और खाइए और अपने फ्रेंड्स को भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा।
सच में बहुत ही अच्छी आइसक्रीम हमारे बन के तैयार हुई, रबड़ी वाली कुल्फ़ी। तो आप इसको ज़रूर बनाइए एक बार मेरे कहने से और खाकर देखिएगा, बहुत अच्छा इसका स्वाद है। इसको मैंने कट कर लिया है दो पीस में और भी आपको इसको कट करके हम दिखाएँगे। इसके बहुत ही अच्छी थिकनेस हुई है और बस खाने का मन कर रहा है तो हम आपके लिए मैंने इस आइसक्रीम को लगा कर तैयार किया है। उसके बाद हम भी खाएँगे फ्रेंड्स। तो देखिए हमारी आइसक्रीम कितनी बढ़िया हुई है तैयार। लगभग ये आइसक्रीम हमारी डेढ़ सौ रुपये तक की तैयार हो गई है बनकर, मात्र आधा लीटर दूध में और एक कप चीनी से। तो आप इस तरीके आइसक्रीम बनाइए और खाइए और गर्मियों का एंजॉय कीजिए।